सर, जिस तरीके से कोरोना का नया वेरिएंट आया है, कितनी बहुत तेज़ी से फैलना बताया गया है, कितने पेशेंट Rajasthan में कोई आया है या किस तरीके से सरकार की तैयारियाँ हैं?
देखिए, कोविड मैनेजमेंट के अंदर Rajasthan की तैयारी फुल प्रूफ है। यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है और अभी हमारी चिंता ये नया वेरिएंट जो Omicron आने से बढ़ गया है, इसके बारे में मैं बताना चाहूँगा कि Rajasthan में 90 प्रतिशत लोगों को सिंगल डोज वैक्सीन लग चुका है, ऑलमोस्ट टचिंग 50 परसेंट को सेकेंड डोज भी लग चुका है। ये नया वेरिएंट जो कि मेनली अफ्रीकन कंट्रीज़ में पाया गया है और इन अफ्रीकन कंट्रीज़ में मेनली बोत्सवाना है, अभी कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ में जैसे बेल्जियम और हॉलैंड में भी इसके केसेस मिले हैं, इधर हांगकांग और सिंगापुर में भी कुछ केसेस मिले हैं। ये Omicron नया वेरिएंट है, ये पुराने जो डेल्टा वेरिएंट काफ़ी घातक था उससे थोड़ा डिफरेंट है। इसमें म्यूटेशन होने के कारण दो करेक्टर्स अचीव कर लिए हैं। ये Omicron वेरिएंट जो कोविड वायरस है, ये ऑलमोस्ट काफ़ी सात से आठ गुना गति से स्प्रेड करता है और इसके काफ़ी क्रिटिकल सिम्टम हो सकते हैं। तो because of excessive infectivity of this virus and because of critical symptoms हमें इसके बारे में बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। ये केयरफुल क्यों रहना पड़ेगा कि इस वायरस के ऊपर जो स्पाइक प्रोटीन होते हैं उसमें तीस तरह का म्यूटेशन पाया गया है। ये वैक्सीन के द्वारा बनने वाली जो एंटीबॉडीज़ होती है वो एंटीबॉडीज़ पुराने जो डेल्टा वेरिएंट है और दूसरे वायरसेज हैं उनके स्पाइक को ब्लॉक कर देती है और ये स्पाइक के द्वारा ही लंग्स में एंटर करते हैं और इस रिसेप्टर पर चिपक जाते हैं। अब ये एंटीबॉडीज़ जो स्पाइक्स जो उसके स्वरूप में चेंजेस आए हैं उसको किस हद तक उसको ब्लॉक करेगा, किस हद तक उसको प्रोटेक्ट कर पाएगा, ये आगे वाले कुछ दिनों में देखने की बात है। बट मैं पब्लिक इन लार्ज से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करें, वेदर पुराना डेल्टा वेरिएंट हो या नया Omicron वेरिएंट हो। अगर हम मास्किंग, सोशल डिस्टेंसिंग और प्रोटोकॉल्स को फॉलो करेंगे तो हम किसी भी कोविड के इन्फेक्शन से बच सकते हैं। जहाँ तक Rajasthan का सवाल है, आपको जान के खुशी होगी कि किस तरह का कोविड इन्फेक्शन पेशेंट में है वो हम एक जीनोम सीक्वेंसिंग टेक्निक के द्वारा पता कर लेते हैं। SMS medical college Rajasthan का एक पायनियर इंस्टीट्यूट है जहाँ पे जीनोम सीक्वेंसिंग शुरू कर दी गई है। हम पहले जीनोम सीक्वेंसिंग के सैंपल दिल्ली भेजते थे, अभी तक करीब साढ़े तीन हज़ार सैंपल भेज चुके हैं। करीब 800 सैंपल SMS medical college में टेस्ट हो चुके हैं। खुशी की बात यह है कि इसमें 80 परसेंट डेल्टा वेरिएंट है, बाकी 20 परसेंट अल्फ़ा और कैपा वेरिएंट है। एक भी केस अभी तक नए मिक्रॉन Omicron वेरिएंट का नहीं पाया गया है। अतः अभी तक तो Rajasthan इस नए हाईली इन्फेक्शियस वेरिएंट से अछूता है। अगर हम कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करेंगे, जो ट्रैवलर्स है जो बाहर से आ रहे हैं उनकी क्लोज स्क्रीनिंग करेंगे, उनका आइसोलेशन और क्वारंटाइन करेंगे। आपने देखा होगा कि नई ट्रैवल गाइडलाइंस भी आ गई है कि जो लोग सस्पेक्टेड कंट्रीज से आ रहे हैं उनको आरटीपीसीआर करवाना पड़ेगा। अगर नेगेटिव है तो भी 14 डेज सेल्फ हेल्थ मॉनिटरिंग करनी पड़ेगी, पॉजिटिव है तो क्वारंटाइन और आइसोलेशन का प्रोटोकॉल होगा और जो दूसरी कंट्री से आ रहे हैं उनका भी मॉनिटरिंग होगा। तो मैं सोचता हूँ इनकमिंग पॉपुलेशन का क्लोज मॉनिटरिंग, सस्पेक्ट कंट्रीज से आने वाले पैसेंजर्स का क्लोज मॉनिटरिंग और कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर फॉलो करें। साथ ही हम सब की ये मॉरल ड्यूटी है कि जिन लोगों ने सिंगल डोज वैक्सीन लगा रखा है उनको हम डबल डोज के लिए मोटिवेट करें। काफ़ी हद तक ऐसा फीलिंग ये है कि डबल डोज लगने के बाद भले ही नया वेरिएंट हो, उससे क्रिटिकल और सीवियर डिजीज़ नहीं होगी, माइल्ड और मॉडरेट सिम्टम हो सकते हैं। तो अगर हम डबल डोज लगाने के बाद Omicron नया वेरिएंट आता भी है और अगर हम लाइफ को सेव कर सकते हैं, डेथ को सेव कर सकते हैं, क्रिटिकल डिजीज़ और वेंटिलेशन को सेव कर सकते हैं, तो ये हमारी बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। अतः सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि हम कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को जिस तत्परता और सिंसियरिटी से पहले फॉलो कर रहे थे उसको करें। अभी आपने देखा होगा कि सोशल वेडिंग और दूसरी गैदरिंग्स में मास्किंग को थोड़ा नहीं देखा गया है, लोग कैजुअल हो गए हैं। मैं यही कहना चाहूँगा कि वो इफ़ेक्टिवली मास्किंग करें, सेकेंड डोज जिनको नहीं लगी वो लगवाएं और हम इस नए वेरिएंट से भी आगे बढ़ सकते हैं। हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर फुल प्रूफ है, हमारे सारे हॉस्पिटल्स, हमारी सारी ICU, oxygen plants, LMO plants, oxygen concentrator, चूँकि हमें सेकेंड वेव को हैंडल करने का एक्सपीरियंस है, उतने ही तत्परता से हमारा infrastructure, training programme, man power, medical staff, in case अगर केसेस बढ़ते हैं तो हम लोग पूरी तरह से प्रिपेयर्ड हैं।